अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान और आप देख रहे हैं स्वात एंड टेक्नोलॉजी चैनल। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट Word में प्ले ग्रुप या नर्सरी के स्टूडेंट के लिए English paper बनाना हो तो कैसे बनाते हैं, इसका format किस तरह बनता है और इसमें पिक्चर कैसे ऐड करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ऊपर हेड पे स्कूल का नाम टाइप कर लेते हैं और इसका साइज़ यहाँ से थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और इसको यहाँ से मिडल पे कर लेते हैं और यह फॉन्ट स्टाइल से यहाँ से इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर लेते हैं। अभी ऊपर जो हमने स्वात लिखा हुआ है द स्कूल ऑफ सक्सेस स्वात, तो इस स्वात को यहाँ से हम हटा लेते हैं और इसको नीचे टाइप कर लेते हैं। अब हेड पे स्कूल का नाम हो गया, सेकंड लोकेशन हो गया और यहाँ थर्ड नंबर पे हम यहाँ पे टाइप करेंगे मिड टर्म एग्जामिनेशन है, फाइनल टर्म एग्जामिनेशन है, तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं फाइनल टर्म एग्जामिनेशन 2020 और इसके ऊपर जो दो लाइन है हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे क्लिक करके लास्ट रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ पे क्लिक करके इसके बीच से स्पेस ख़त्म कर लेते हैं और इसका साइज थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और कंट्रोल बी से इसको बोल्ड कर लेते हैं। और अब थर्ड लाइन को हम सिलेक्ट कर लेते हैं और यह ऊपर फॉन्ट स्टाइल में जाते हैं, यहाँ से इसका फॉन्ट स्टाइल जो है चेंज कर लेते हैं। अब इसके बाद इंसर्ट टैब पर क्लिक कर लेते हैं और पिक्चर पर क्लिक कर लेते हैं। पिक्चर पर क्लिक कर लेते हैं और यह मेरे कंप्यूटर में एक लोगो डिज़ाइन से हुए तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि ऊपर जो पेपर के हेड पे स्कूल का नाम है और लोगो डिज़ाइन के अंदर जो स्कूल का नाम है तो दोनों सेम है। अब ये लोगो डिज़ाइन किस तरह बनते हैं तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यह सबसे पहले हम फिर टेक्स्ट रैपिंग पर क्लिक करेंगे और in the front of text पर क्लिक करेंगे तो फिर आप इस लोगो डिज़ाइन को कहीं भी, भी ले जा सकते हैं। तो हम इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं और इसको ऊपर ले जाके लेफ़्ट साइड पर रख लेते हैं पेपर के हेड पे। इसके बाद शेप में जाते हैं और शेप से यहाँ से एक लाइन सेलेक्ट कर लेते हैं सेकंड नंबर, और या इसके नीचे अगर आपने लाइन ड्रा करनी हो तो यहाँ पे ड्रा कर सकते हैं। इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करके यहाँ से एक टेक्स्ट बॉक्स सिलेक्ट कर लेते हैं।
और इसके अंदर टाइप कर लेते हैं पेपर ड्यूरेशन, पेपर मार्क्स और जिस चीज़ का पेपर है तो पेपर नाम टाइप कर लेते हैं। और इस टेक्स्ट बॉक्स को ऊपर यहाँ राइट साइड पर रख लेते हैं और फिर इसके सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं और होम टैब में जाते हैं। सिलेक्ट करने के बाद होम टैब में जाते हैं और यहाँ से रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ पर क्लिक करेंगे तो इसके बीच स्पेस ख़त्म हो जाएगा। और अब इसको थोड़ा छोटा करके यहाँ पे रख लेते हैं और इस बॉक्स के आउटलाइन को भी ख़त्म कर लेते हैं यहाँ से। अब इसके बाद यहाँ पे हम क्वेश्चन टाइप कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर वन हम टाइप कर लेते हैं और यहाँ ये जो ऊपर रूलर है हमारे साथ, तो यहाँ से आप अपने टेक्स्ट की सेटिंग कर सकते हैं कि जहाँ से आपने स्टार्ट लेना हो। तो हम यहाँ इसको थोड़ा लेफ्ट पे कर लेते हैं तो फिर आप देख सकते हैं कि हमारे टेक्स्ट की स्टार्टिंग यहाँ से होगी। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में टाइप कर लेते हैं, राइट द मिसिंग लेटर्स। अब इसके नीचे हम ए बी सी टाइप कर लेते हैं। अल्फ़ाबेट्स ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट्स है, लेकिन हमने बीच में एक एक जो है छोड़ना है क्योंकि उसकी जगह हम लाइन ड्रा करेंगे। तो हम यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स टाइप कर लेते हैं। तो ये हमने अल्फ़ाबेट्स टाइप की और हर एक के बीच में एक एक अल्फ़ाबेट हमने मिस किया है क्योंकि उसकी जगह पे हमने लाइन ड्रा करनी है। तो इस तरह हम सब के बीच में पहले स्पेस लाते हैं और उसके बाद स्पेस की जगह पे हम लाइन ड्रा करेंगे। तो ये सारे अल्फ़ाबेट्स हमने यहाँ पे लिख दिए और इसके बीच में स्पेस छोड़ा है और कुछ लेटर मिस है तो उस लेटर की जगह हमने लाइन ड्रा करनी है। तो यहाँ शेप पे क्लिक करके ये लाइन हम सिलेक्ट करेंगे और इसके बीच में हम लाइन ड्रा करेंगे। अब ये लाइन हमने एक बार ड्रा किया तो हम इससे कॉपी लेंगे, कंट्रोल सी से इससे कॉपी लेंगे और जितनी बार आपने पेस्ट करना हो तो उतनी दफ़ा आप कंट्रोल we पर क्लिक करेंगे तो उतनी कॉपी बन जाएंगी। तो अब हम ये सारे लाइन जो है हर एक लेटर के बीच में रख लेंगे। तो इस तरह जेड तक हम हर एक स्पेस की जगह पे लाइन रख लेते हैं। तो अब इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर टू टाइप कर लेते हैं, write the name of the pictures. तो अब इस क्वेश्चन के लिए हमने नीचे पिक्चर इंसर्ट करनी होगी। तो पिक्चर इंसर्ट करने के लिए हमने पहले बॉक्सेस ड्रा करनी है। तो बॉक्सेस के लिए हम सबसे पहले इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और शेप पर क्लिक करेंगे और ये जो फोर्थ नंबर पे रेक्टेंगल शेप है इसको हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स ड्रा करेंगे। और यह भी, भी हमने ये बॉक्स एक दफ़ा ड्रा कर लिया तो दोबारा ड्रा करने की ज़रूरत नहीं है। इससे भी हम कंट्रोल सी से कॉपी लेंगे और कंट्रोल we से पेस्ट करेंगे। तो हमने इससे चार कॉपी लेके पेस्ट कर दिया यहाँ पे। तो अब इसको हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं।
अब इस शेप के अंदर हमने पिक्चर इंसर्ट करनी है, तो सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे और यह शेप फिल पर क्लिक करके पिक्चर पर हम क्लिक करेंगे तो हम इसके अंदर अपने कंप्यूटर से कोई भी पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताता चलूँ, जब आप यह पिक्चर पर क्लिक करोगे तो आपको तीन ऑप्शन आ जाते हैं कि आपने पिक्चर कंप्यूटर से सिलेक्ट करनी है या Ms Word से कोई आइकॉन सिलेक्ट करना है या इंटरनेट से कोई पिक्चर सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो मेरे Ms Word में ये ऑप्शन नहीं आते, तो मैं सिंपली यह पिक्चर पर क्लिक करूँगा और ये मैंने आ, कुछ आइकॉन डाउनलोड की है अपने पेपर के लिए गूगल से, तो मैं यहाँ से एक एक करके सिलेक्ट करूँगा। तो पहले मैं एप्पल सेलेक्ट कर लेता हूँ फर्स्ट बॉक्स के लिए, तो यहाँ पे एप्पल आ गया। इस तरह मैं सेकंड बॉक्स पर क्लिक कर लेता हूँ और यह पिक्चर से यहाँ पे बनाना पे क्लिक कर लेता हूँ। तो ये सेकंड शेप पे बनाना की पिक्चर आ गई है। इस तरह थर्ड पे मैंगो सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने गूगल से डाउनलोड किया, तो आप गूगल से कोई भी अकाउंट डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके एम एस ऑफिस में मौजूद नहीं है तो। अब इस तरह लास्ट में ये ग्रेप्स का भी पिक्चर मैंने डाउनलोड किया हुआ है, आइकॉन पिक्चर, तो इसको भी मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब इसके बाद आपने पिक्चर को छोटा बड़ा करना हो या लेफ़्ट राइट पे ले जाना हो तो ले जा सकते हैं। तो अब ये पिक्चर सेट होने के बाद हम ऊपर इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और इंसर्ट में फिर से हम शेप पर क्लिक करेंगे और यहाँ से लाइन उठाएंगे और इसके बीच में एक लाइन ड्रा कर लेते हैं और इससे भी कंट्रोल सी सी कॉपी लेते हैं और कंट्रोल वी सी थ्री मरतबा हम पेस्ट कर लेते हैं। तो अब इस लाइन को हम हर एक पिक्चर के आगे रख लेते हैं। अब आपने इस पिक्चर से आउटलाइन ख़त्म करनी है तो पिक्चर पर क्लिक करें और ऊपर शेप आउटलाइन पर क्लिक करके नो आउटलाइन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पिक्चर से आउटलाइन ख़त्म कर सकते हैं। तो इस तरह हमने चारों पिक्चर से जो है आउटलाइन ख़त्म कर दिया है। तो इसके बाद हम नीचे क्वेश्चन नंबर थ्री टाइप कर लेते हैं, match the name with their picture, और इसके राइट साइड पे क्वेश्चन नंबर फोर भी टाइप कर लेते हैं, match the upper case alphabets with lower case alphabets. अब इसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ शेप पे क्लिक करके रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप ड्रा कर लेते हैं और इससे भी कंट्रोल सी सी कॉपी लेके कंट्रोल वी सी पेस्ट कर लेते हैं। इसके बाद सारे बॉक्सेस को एक लाइन पे कर लेते हैं और अब हर एक शेप के अंदर हम एक एक पिक्चर इंसर्ट करेंगे। तो पहले फर्स्ट शेप पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से पिक्चर पर क्लिक करेंगे तो अपने कंप्यूटर से मैं एक पिक्चर सेलेक्ट करूँगा फर्स्ट शेप के लिए, क्योंकि मैंने इसके लिए भी आइकॉन पिक्चर डाउनलोड किए गूगल से। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट नंबर हाउस पर क्लिक कर लेता हूँ, हाउस आइकॉन पे।
तो इसका पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अब सेकंड बॉक्स पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से पिक्चर पर क्लिक करके इसके लिए भी एक पिक्चर इंसर्ट कर लेते हैं और इस तरह से हम हर एक बॉक्स के अंदर यहाँ से पिक्चर इंसर्ट कर लेते हैं। तो अब सारे बॉक्सेस के अंदर पिक्चर इंसर्ट हो गई है। अब इसके बाद अगर आपने इस पिक्चर से भी आउटलाइन ख़त्म करनी हो तो एक एक का अलग अलग भी कर सकते हैं और सबसे एक साथ ही आउटलाइन ख़त्म करना चाहते हैं तो इस तरह आप फर्स्ट पर क्लिक करें और कंट्रोल पे प्रेस करके इस तरह आप सबको क्लिक करें और यहाँ से आउटलाइन पर क्लिक करेंगे तो सारे बॉक्सेस के आउटलाइन जो है एक साथ ख़त्म हो जाएंगे। अब इन pictures के लिए हमने नाम टाइप करनी है, तो नाम टाइप करने के लिए हम ऊपर इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और इंसर्ट में टेक्स्ट बॉक्स में जाके यहाँ से एक टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करेंगे और अब जितने भी pictures है तो हर एक pictures के नाम हम यहाँ पे टाइप करेंगे। तो अब सारे pictures के नाम हमने टाइप किए, तो अब इस टेक्स्ट बॉक्स को लाके इस पिक्चर के राइट साइड पे रख लेते हैं और इसका टेक्स्ट साइज़ भी थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। अब एंटर पर क्लिक करके नाम के बीच में स्पेस थोड़ा ज़्यादा कर लेते हैं और इससे भी आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं, या शेप आउटलाइन पर क्लिक करके यहाँ से इससे भी आउटलाइन ख़त्म कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपने कोई पिक्चर ऊपर नीचे ले जाना हो तो ले जा सकते हैं। तो आप स्टूडेंट आसानी से पिक्चर को उसके नाम के साथ इस तरह मैच कर सकते हैं। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। पहले शेप से एक लाइन सेलेक्ट कर लेते हैं और इस क्वेश्चन के बीच में एक लाइन ड्रा कर लेते हैं और इसके बाद फिर से शेप में जाते हैं और रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप ड्रा कर लेते हैं और इससे भी कंट्रोल सी सी कॉपी लेके कंट्रोल we से पेस्ट कर लेते हैं और इसको भी लेफ़्ट साइड पे लाइन पे कर लेते हैं। अब फर्स्ट बॉक्स के राइट पर क्लिक करके एड टेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं और इसके अंदर ए टाइप कर लेते हैं। इस तरह सेकंड के राइट पर क्लिक करके एड टेक्स्ट पर क्लिक करके इसके अंदर भी कुछ टाइप कर लेते हैं और इस तरह सारे बॉक्सेस के अंदर हम टाइपिंग कर लेते हैं। यानी इस सारे बॉक्सेस के अंदर हमने कैपिटल ए बी सी टाइप करनी है, चाहे आपने जो भी टाइप करना हो। तो ये मैंने कुछ लेटर टाइप कर दिए। अब इस लेटर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। कंट्रोल पर क्लिक करके इस तरह सारे लेटर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसका साइज़ यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। अलग अलग भी बड़ा कर सकते हैं, लेकिन एक साथ बड़ा करना चाहो तो कंट्रोल पर क्लिक करके सेलेक्ट करके इस तरह यहाँ से आप इनका साइज़ बड़ा कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको मिडल पे कर सकते हैं।
अब इन सारे बॉक्सेस से हमने एक साथ कॉपी लेनी है। तो पहले हम फर्स्ट बॉक्स को क्लिक करेंगे, इसके बाद कंट्रोल प्रेस करेंगे और इसके बाद हम सारे बॉक्सेस पे क्लिक कर लेते हैं। और सारे बॉक्सेस पर क्लिक करने के बाद कंट्रोल सी से हम इससे एक कॉपी लेंगे और कंट्रोल we से हम पेस्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि सारे बॉक्सेस एक साथ कॉपी हो गई है। अब हम इसको यहाँ एक साथ राइट साइड पे ला सकते हैं। और अब इसके अंदर ये कैपिटल जो ए बी सी है हम इसको एडिट करके सब स्मॉल करेंगे, क्योंकि हमने अपर केस अल्फ़ाबेट को लोअर केस अल्फ़ाबेट से मैच करनी है। और अब इसके बाद इन सारे बॉक्सेस से आउटलाइन भी ख़त्म कर लेते हैं। मैं सब एक साथ सेलेक्ट कर लेता हूँ और बाकी बॉक्सेस की तरह इससे भी आउटलाइन ख़त्म कर लेता हूँ। तो अब इससे भी आउटलाइन ख़त्म हो गई है और हमारा इंग्लिश का जो पेपर है वो बिल्कुल तैयार है। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा इंग्लिश का जो पेपर है वो किस तरह दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, हमने सिर्फ आपके साथ आइडिया शेयर किया कि किड्स Englishpaper का फॉर्मेट किस तरह बनता है, इसमें कौन-कौन से ऑप्शन यूज़ होते हैं और इसमें पिक्चर किस तरह ऐड करते हैं। बाकी आपने खुद ट्राई करना है और कहीं पे भी कोई भी मुश्किल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।